बियोजन अभीकिरिया या घटन अभीकिरिया वह अभीकिरिया है जिसमें एक जटिल योगी तो या दो से अधिक पदार्थों में तूट जाता है या संयोजन अभीकिरिया का बिल्कुल बीपरीत अभीकिरिया है ठीक है बिल्कुल उल्टा होता है अब यह जो है धीरे धीरे भूरा हो रहा है जो हम लोग फेरा सलफेट का लवन लिए थे फेरा सलफेट लवन है ना अब देखिए साइड से इसका रंग में परिवर्ता हो रहा है अब किनारे किनारे रंग बदल के आना बीच में धीरे धीरे चेंज हो जाएगा अब इससे दो तरह की गैसे निकलेंगी सुलफर डायोक्साइड और सुलफर ट्रायोक्साइड और इसके साथ साथ खेरिक ऑक्साइड बनेगा जो यहां पर आपको इखटा हुआ है ब्राउन कलर का भूरा कलर का मिल जाएगा धीरे धीरे हरा रंग का जो लवन था जिसको हम लोग फेरस सलफेट कर रहे थे या आइरन सलफेट कर रहे थे वह आएब फेरिक ऑक्साइड में चेंज हो गया है भूरा रंग का हो है दिखाए देरा है अब भूरा रंग होने के दर्मियान हम लोग देखेंगे कि इससे सलफेट डायोकसाइड गैस निकल रहा है अगर निकलेगा तो वहां नीले लिट पत्र को लाल कर देगा तो हम लोग इसको पहले सभी भिंगा लिए हैं तो भिंगाने के बाद यह लाल हो जाना चाहिए तो इसको आम लोग उसमें प्रवेश कराते हैं अगर गैस निकल रही होगी तो जरूर यह लाल हो जाएगा यह लाल होने में टाइम जाएगा इसका मतलब की से जो गैस निकल रही है साथ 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 त्रायोकसाइड डिस निकल रही है तो यह पाचान है कि अगर कोई भी अधातू का आभिसाइड है आधातू का उकसाइड है जह से स्टीज तो यह और अदातू पाउकसाइड का जो वह alors होता है क्या होता है कि अमली कि पाहचान कैसे करते हैं निला यहां बदल देता है तो यह ब्लू हम ले गए थे और यह हो गया तो इसका मतलब कि इस सब्सक्राइब सब्सक्राइब निकल अब यह देखिए भूरा हो गया आपके सामने एक दियोजन अभिक्रिया को जिकत नहीं काल हम लोगों ने किया था सेयोजन अभिक्रिया का प्रेक्टिकल सेयोजन अभिक्रिया में हम लोग ऑक्सीजन और मैगनिसियम की अभिक्रिया कराये तो मैगनिसियम ऑक्साइड मिला और वह मैगनिसियम ऑक्साइड धातू का उक्साइड था और आप जानते हो कि धातू का उक्साइड कैसा होत उसको निला कर दिया था कर दिया सारा लाल टो जो इसको लाल कर दिया था विद्गा लाल से अपने ओक्साइड बनाया था मैगनीशियम ओक्साइड वह अच्छा रिये था इसलिए तो आपने पानी में गुला करके उसको मैगनीशियम हाइड्रोक्साइड बना दिया आज हम लोगों ने यानि फेरा सलफेट जिसको हम लोग आयरन सलफेट भी कहते हैं उसको हम लोग उसमा द्वारा तोड़ रहे हैं यह उसमी अप घटा नभी किरिया है ठीक है यह थर्मल डिकम्पोजिशन है हम लोग ताप द्वारा किसी जटिल योगी को तोड़ कर एक से ज्यादा भाग में त गूर रहे हैं तो हमको जो मिला और इसको इसको एक त्रेक आप निकल रहे हैं इसको आम लोगों ने टेस्ट भी किया और आपके सामने ब्लू लिट मस्का निकल रहे हैं तो यह लाल होगा कभी नहीं होगा यह लाल होगा है नहीं क्योंकि इसको भीगाना पड़ेगा जालोगा तो क्या नहीं होगा देखिए अब क्या गैस निकल लए खतम हो इस टेस्ट कर लिए आजाए अब आग क्पट है यह अभी किरया दायोक्साइड गैस और सलफर ट्रायोक्साइड गैस नहीं निकल रहे हैं इसके रंग में पर्योड़ता नहीं नहीं देख का मतलब उस समय निकल रहा था अब यह अभी किरिया पूर्ण हो चुकिन है तूट गया आप पदार्थ जो आपने अभिकारत के रूप में पदार्थ लिया था वो तो इसको बंद कर दें समझ में आ गया